मैं हूं आपके साथ जया शर्मा और बंसल न्यूज का बेहद खास कार्यक्रम आज का मुद्दा आप देख रहे हैं। आज के मुद्दे में आज हम बात करने वाले हैं दिग्गज देंगे चुनौती। एक तरफ बीजेपी के तमाम दिग्गज हैं जो कि सामने आ चुके हैं, बीजेपी ने अपने प्रत्याशियों के नामों का ऐलान कर दिया, लेकिन कांग्रेस की तरफ से दिग्गज कौन होंगे इस पर आज सवाल जवाब हम करने वाले हैं। बातचीत का सिलसिला शुरू होगा, कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे, लेकिन सबसे पहले रिपोर्ट आप देख लीजिए।
लोकसभा चुनाव के लिए कांग्रेस उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कभी भी हो सकता है। Madhya Pradesh की कुछ सीटों पर कांग्रेस के दिग्गज बीजेपी को चुनौती देते नजर आ सकते हैं। अगर ऐसा है तो यकीन मानिए लोकसभा चुनाव में कई सीटों पर दिलचस्प मुकाबला देखने को मिलेगा। हालांकि कांग्रेस के कई बड़े नेता फिलहाल चुनाव लड़ने से इनकार कर रहे हैं, लेकिन अगर संगठन ने तय किया तो दिग्गजों को लड़ाई में उतरना पड़ेगा। चलिए आपको बताते हैं कौन से बड़े चेहरों पर कांग्रेस लगा सकती है दांव। खंडवा से arun yadav हो सकते हैं उम्मीदवार। छिंदवाड़ा से नकुलनाथ की उम्मीदवारी लगभग तय है। राजगढ़ से प्रियव्रत सिंह संभाल सकते हैं कमान। देवास से sajjansinghverma को मिल सकता है टिकट। धार से हनी बघेल को उतारने पर हो रहा है विचार। उज्जैन से महेश परमार हो सकते हैं प्रत्याशी। गुना से जयवर्धन सिंह का नाम चर्चा में है। सीधी से कमलेश्वर पटेल को मिल सकता है टिकट। झाबुआ से kantilal bhuria फिर ठोक सकते हैं ताल। सतना से ajay singh के नाम पर हो रहा है विचार। digvijay singh भी किसी भी सीट से हो सकते हैं उम्मीदवार। बैतूल से आदिवासी कांग्रेस अध्यक्ष रामू टेकाम का भी नाम है। पीसीसी चीफ jitu patwari पहले ही साफ कर चुके हैं कि पार्टी जिसको जहां से कहेगी चुनाव लड़ना पड़ेगा। कुछ ऐसे ही संकेत नेता प्रतिपक्ष उमंग सिंघार भी दे रहे हैं।
मैं मानता हूं loksabha के चुनाव में अखबारों में आता है कि फलाचन लड़ेंगे, फलाचन नहीं लड़ेंगे। पार्टी ने हर तरीके से एक्सरसाइज करके निर्णय लिया है, वो छोटा हो या बड़ा, कोई नेता हो जिसको पार्टी संवाद योग्य समझेगी, निर्देश देगी, उसको चुनाव लड़ना है। और सभी पार्टी के नेताओं से भी मेरा आग्रह है कि आप सार्वजनिक तौर पे ये अगर, अ, भावना आती है कि मैं चुनाव लड़ूंगा और मैं नहीं लड़ूंगा, इससे एक मोटे तौर पे गलत मैसेज जाता है। तो आप पार्टी के निर्देशों का हवाला देकर अपनी बात करेंगे तो हम पे भी कृपा होगी और इस पार्टी पे भी कृपा होगी।
लोकसभा चुनाव में कांग्रेसी दिग्गजों और विधायकों को उतारने के सवाल पर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा ने चुटकी लेते हुए कहा कि जब प्रत्याशी ही नहीं मिलेंगे तो यही करना पड़ेगा।
जब प्रत्याशी नहीं मिलेंगे तो और क्या करें? कांग्रेस को प्रत्याशी नहीं मिल रहे, फिर भी हम हर बूथ पर चुनाव लड़ेंगे और हर बूथ पर भारतीय जनता पार्टी जीतने के संकल्प को लेकर के आगे बढ़ रही है।
पहली सूची में बीजेपी 24 उम्मीदवारों का ऐलान कर चुकी है, जिसमें कई बड़े और स्थापित नाम हैं। तो कांग्रेस अब महारथियों को मैदान में उतारने की प्लानिंग पर काम कर रही है। अगर ऐसा हुआ तो 24 की लड़ाई किसी महासंग्राम से कम नहीं होगी।
तो 2024 का ये महासंग्राम और उसमें दिग्गज चुनौती देते नजर आएंगे। बीजेपी के दिग्गज सामने आ चुके हैं, लेकिन कांग्रेस के दिग्गज कौन से होंगे, इन पर लगातार मंथन Madhya Pradesh में भी चल रहा है, दिल्ली में भी चल रहा है। लेकिन क्या समझा जाए कि बीजेपी ने जिस तरह से अपने सीनियर नेताओं को मैदान में उतारा, ऐसे में कांग्रेस पर क्या दबाव बढ़ चुका है? अब ऐसे में मंथन लगातार चल रहा है। अभी भी ये खबर निकल कर आ रही है कि अभी दो दिन और कांग्रेस अपने प्रत्याशियों के नामों का ऐलान नहीं करेगी, तो मंथन अभी भी जारी है। लेकिन बंसल न्यूज के भी कुछ सवाल हैं, वो आपको बता देते हैं। सबसे पहला सवाल, क्या दिग्गजों के सहारे कांग्रेस 2024 की लड़ाई जीतना चाहती है? क्या बड़े नेता कांग्रेस को चुनावी वेतरणी पार लगवा पाएंगे? और तीसरा महत्वपूर्ण सवाल, बिना मन के उतरे कांग्रेस के महारथी संग्राम कैसे जीतेंगे? ये सबसे महत्वपूर्ण सवाल है, क्योंकि कई सीनियर नेता ऐसे हैं जो चुनाव लड़ने को लेकर इनकार कर चुके हैं पूर्व में। इसी पर ज्यादा बातचीत आज हम करने वाले हैं। हमारे साथ राजनीतिक मेहमान इस वक्त जुड़ गए हैं। पंकज चतुर्वेदी जी, बीजेपी प्रवक्ता हमारे साथ जुड़ गए हैं। इसके साथ ही एग्जीक्यूटिव एडिटर मनोज सैनी जी हमारे साथ जुड़ गए हैं और कांग्रेस प्रवक्ता आपसे थोड़ी देर बाद हमें ज्वाइन करने वाले हैं। सबसे पहले आप दोनों का बहुत स्वागत है सर, पंकज चतुर्वेदी जी, मनोज सैनी जी। और मनोज जी, सबसे पहले आपसे शुरुआत सर, ओपनिंग रिमार्क, आपको क्या लगता है बीजेपी ने अपने 24 सीटों पर पत्ते खोल दिए हैं, लेकिन कांग्रेस भी अगर दिग्गजों को मैदान में उतारती है, जैसी खबरें निकल कर आ रही है, तो 2024 का ये चुनाव और भी ज्यादा दिलचस्प नजर आने वाला है?
देखिए, कांग्रेस के सामने मुश्किल यह है कि अभी हाल ही में उसने Madhya Pradesh को गंवाया है और जो अंतर रहा वो भी काफी बड़ा रहा।
हम्म।
दावे ये किए गए थे कि कांग्रेस बहुत अच्छी बहुमत के साथ सरकार बनाएगी, लेकिन हुआ नहीं। जनता ने साथ दिया भारतीय जनता पार्टी का और एक सीटें जीतकर बीजेपी ने बड़ी बढ़त ली।
जी।
स्वाभाविक है कि अपनी जो बढ़त खोई है कांग्रेस ने, वो उसको प्राप्त करना चाहेगी और लोकसभा और विधानसभा के चुनावों में फर्क भी होता है।
जी।
लेकिन इस वक्त जब हम लोकसभा चुनाव की बात करते हैं तो अलग तरह के मुद्दे हैं। प्रधानमंत्री मोदी की गारंटी जैसी बातें बीजेपी कर रही है, राम की बात लगातार हो रही है क्योंकि राम की प्राण प्रतिष्ठा हुई है, तो इन मुद्दों को लेकर यदि फिर कांग्रेस को सामना करना है तो जाहिर है कि ऐसे चेहरों को लेकर आना पड़ेगा। पिछली बार हमने देखा digvijay singh भोपाल से लड़े, लेकिन एक बड़ी हार मिली उनको प्रज्ञा सिंह ठाकुर से। अब प्रज्ञा सिंह मैदान में नहीं है, उनकी जगह आलोक शर्मा मैदान में है।
हम्म।
इसी तरह हमने नकुलनाथ को भी देखा, जीत का अंतर पैंतीस हजार के आसपास पहुंच गया था, काफी कम था, जो बड़ा अंतर रहा करता था।
काफी कम था। हम्म।
लेकिन कांग्रेस ये चाहती है कि एक बार पुनः इन्हीं नेताओं के नाम जिनकी चर्चा हम कर रहे हैं, ajay singh, हालांकि जो खबरें हैं कि ajay singh तो मना कर चुके हैं, वो चुनाव नहीं लड़ेंगे, पर कमलेश्वर नजर आने वाले हैं। kantilal bhuria झाबुआ रतलाम से हमेशा कमाल करते रहे, पहले भी कांग्रेस के सीट पर वो कई बार जीत कर आए हैं, केंद्रीय मंत्री बने हैं, बड़ी जिम्मेदारियां उन्होंने निभाई है, उनका जाना तय है।
हम्म।
इसी तरह धार की बात हम करते हैं तो धार से हनी बघेल निश्चित रूप से उनको टिकट पार्टी देने जा रही, कमलेश्वर पटेल को टिकट देने जा रही है। मनोज की जहां तक बात करें, हम उज्जैन की तरफ जाते हैं तो वहां से ऐसा कहा जा रहा है कि परमार को टिकट मिल सकती है। देवास से sajjan verma पहले भी दो बार के सांसद रहे हैं, तो बहुत संभावना है। तो ऐसा कांग्रेस अपनी एक सूची तैयार कर रही है, लेकिन थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा।
हम्म।
दस तारीख के आसपास आखिर कौन से कांग्रेस के चेहरे होंगे वो समझ आएंगे। भारतीय जनता पार्टी ने तो अपने चौबीस चेहरे स्पष्ट भी कर दिए और उन्होंने अपना काम भी आगे बढ़ा दिया।
जी। लेकिन मनोज जी, सवाल यही है ना कि बीजेपी ने देखिए करीब करीब एक सप्ताह शायद हो गया है जब बीजेपी ने अपने चौबीस सीटों पर ऐलान कर दिया और ये उनकी तरफ से पूर्व में कहा जाता रहा कि हम जल्द से जल्द अपने प्रत्याशियों के नामों का ऐलान करेंगे। और विधानसभा चुनाव के समय भी हमने ये देखा था कि कांग्रेस से पहले बीजेपी ने अपने जो प्रत्याशी हैं वो सामने रख दिए थे। लेकिन कांग्रेस इतना मंथन क्यों कर रही है, क्यों कांग्रेस को समय लग रहा है? अभी तक न्याय यात्रा के बाद की बात कही जा रही थी, लेकिन आज भी यही खबर कि अभी दो दिन और मंथन नहीं हो रहा है, दो दिन बाद दिल्ली में बैठक होगी, उसके बाद ही प्रत्याशियों के नामों का ऐलान हो पाएगा।
देखिए, दिल्ली में आज बैठक तो हुई है, पर बैठक में Madhya Pradesh को लेकर चर्चा नहीं हुई है और ऐसा कहा जा रहा है दस तारीख को संभावना यह है कि Madhya Pradesh की चर्चा होगी।
हाँ, चर्चा नहीं हो,
देरी की जहां तक बात है तो फिर लगता है कि भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरह का एक माहौल क्रिएट किया है, हाल ही में विधानसभा जीते हैं, तो कांग्रेस के सामने चुनौतियां ज्यादा हैं, पर बीजेपी के पास खोने के लिए बहुत कुछ है और कांग्रेस यदि एक दो भी पा लेती है तो उसके लिए पाने के लिए बहुत कुछ है। तो इसलिए मुझे लगता है कांग्रेस इंतजार कर रही है कि नहीं अच्छे चेहरों को लेकर हम आए, कम से कम टफ इलेक्शन तो दे पाएं।
हम्म।
जैसा दावा है कि उनतीस सीटें बीजेपी दावा कर रही है, kamalnath को आपने दो दिन पहले सुना, वो कह रहे थे बारह सीटें कम से कम हम जीतेंगे, तो बारह सीटें जीतने kamalnath यदि कह रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि करीब करीब बारह प्रत्याशी तो ऐसे दिखाई देंगे जो बीजेपी की मुश्किल बढ़ाए या चुनौती बने।
जीतेंगे, हाँ
पर हालात आप समझ रही हैं, बहुत मेहनत करना पड़ेगा कांग्रेस को।
बिल्कुल, और चुनौतियां कम नहीं है कांग्रेस के सामने, बहुत बड़ी चुनौती है और उसे कैसे पार कांग्रेस पाएगी ये सबसे बड़ा सवाल है। पंकज जी, बीजेपी लगातार कांग्रेस को लेकर ये कह रही है कि इनके पास प्रत्याशी नहीं है, देर हो रही है इसीलिए आपको ऐसा लग रहा है कि प्रत्याशियों के नाम कांग्रेस तय नहीं कर पा रही है या प्रत्याशियों का टोटा है कांग्रेस में इसीलिए इतना समय लग रहा है, ऐसा है?
देखिए जय जी, कांग्रेस पार्टी को को Madhya Pradesh की चिंता नहीं है, क्योंकि कांग्रेस के नेता जानते हैं कि जो बची कुची कांग्रेस पार्टी बची है वो Madhya Pradesh में अपनी राजनीतिक जमा पूंजी खर्चा कर चुकी है।
जी।
<clears throat> तो जब कुछ बचे नहीं फिर चर्चा करने का क्या लाभ।
हम्म।
आप अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की स्थिति देखिए जय जी, कांग्रेस पार्टी की इस समय देश की पाँच सौ तैंतालीस की loksabha में है चवालीस सीटें, जिनमें से पंद्रह सीटें केरल से हैं।
हम्म।
यदि केरल की पंद्रह सीटें जो तुष्टिकरण के आधार पर कांग्रेस पार्टी ने पिछले loksabha चुनाव में जीती माइनस कर दें तो अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी देश भर में उनतीस loksabha सीटें जीतने की क्षमता रखती है। इनका वोट परसेंटेज पिछले दस चुनाव से चौरासी से लेकर हम दो हज़ार चौबीस तक आ गए, चार सौ चौदह सीट से कम होते होते चवालीस पर आ गए ये कांग्रेस पार्टी थी। और ये हर चुनाव दर चुनाव ग्राफ गिरा है, ऐसा नहीं कि ऑल ऑफ सडन गिरा है।
हम्म।
पिछले दो चुनाव से तो स्थिति इतनी भयावह है कि 543 टोटल loksabha सीट का 10 परसेंट नहीं ला पा रहे, यानी चौवन loksabha सीट नहीं ला पा रहे कि कांग्रेस देश में नेता प्रतिपक्ष की भी पात्रता रखे। तो जनता ने ऐसी स्थिति इनकी कर दी। इसलिए आदरणीय प्रदेश अध्यक्ष जी ने ठीक कहा कि कांग्रेस पार्टी के पास प्रत्याशियों का टोटा कैंडिडेट है ही नहीं, तो किसी को टिकट देना दे दो।
हम्म।
मैं बहुत विनम्रतापूर्वक आग्रह कर रहा हूं कि देश में नरेंद्र मोदी जी की गारंटी और प्रभु श्री राम की कृपा के चलते भारतीय जनता पार्टी Madhya Pradesh की उनतीस में तो उनतीस सीटें जीती, अभी पैंसठ सीटें हैं, ग्यारह Chhattisgarh की, पच्चीस राजस्थान की और उनतीस Madhya Pradesh की। इनमें तीन सीटें हैं बीजेपी पर। राजस्थान में पच्चीस में से जीरो, Madhya Pradesh में उनतीस में से एक, Chhattisgarh में ग्यारह में से दो, कुल जमा तीन, पैंसठ में से तीन।
हाँ। हाँ। ठीक है।
और थोड़ा सा संशोधन करूंगा कि सज्जन सिंह जी सिर्फ दो हज़ार नौ में देवास से loksabha चुनाव जीते हैं, बाकी कभी मनोज जी चुनाव दो बार नहीं जीते, एक ही बार जीते हैं।
हाँ। जी।
बाकी अब स्थायी हार है उनकी, क्योंकि इस प्रकार का उनका व्यवहार नाम के सज्जन है पर राजनीतिक कृत्य उनके जो है वो लोगों को पसंद नहीं आते।
हम्म।
तो इसलिए कांग्रेस जया जी इस समय भारी संकट से है। राहुल गांधी जी क्या कर गए, पांच दिन Madhya Pradesh में रहे, नतीजा सिफर, शून्य, कोई उपलब्धि कुछ नहीं, सिर्फ एक ही उपलब्धि है कि राम का नाम मत लो, जो इनकी तुष्टिकरण की नीति का वजह है।
ठीक है, ठीक है। लेकिन लेकिन पंकज जी, कांग्रेस वही कह रही है ना कि आप किन मुद्दों पर चुनाव लड़ेंगे।
भाई तकलीफ
आप भी तो विधा, विधानसभा चुनाव और 2024 की हम बात करें तो आप प्रधानमंत्री मोदी का चेहरा सामने रख रहे हैं, राम मंदिर का मुद्दा उसी पर आप चुनाव लड़ रहे हैं। कांग्रेस की तरफ से लगातार ये आरोप लगते रहे हैं कि आप इन दो चीजों पर चुनाव लड़ रहे हैं।
जय जी, जय जी, जय जी, हमारा सौभाग्य है कि नरेंद्र मोदी जी हमारे नेता हैं, हम दम के साथ कह रहे हैं।
हाँ, ठीक है,
विधानसभा में थे एमपी के मन में मोदी, मोदी के मन में एमपी, अब देश भर में मोदी की गारंटी। आओ ना करो कंपेयर, लाइए मोदी सरकार का कार्यकाल और ले आइए कांग्रेस के साठ साल का कार्यकाल। हम दम के साथ बात कर रहे हैं, कांग्रेस आए ना चर्चा करने, है दम तो लाए, लेकर आए, लेकर आए सनातन मोदी राहुल गांधी की गारंटी लेकर आए ना साथ में।
चलिए ठीक है, ठीक है, उन्हीं से सवाल ले लेते हैं। ठीक है, आपने जो सवाल उठाए उनका उनका जवाब ले लेते हैं। ठीक है, उनका जवाब ले लेते हैं पंकज जी। जितेंद्र मिश्रा जी हमारे साथ जुड़ गए हैं, कांग्रेस प्रवक्ता। मैं लौटूंगी आपके पास सर। जितेंद्र मिश्रा जी कांग्रेस प्रवक्ता हमारे साथ जुड़ गए हैं, बहुत स्वागत है सर। सबसे पहला सवाल, बहुत ज्यादा समय नहीं लग रहा है कांग्रेस को मंथन करने में, बीजेपी ने अपने प्रत्याशी एक हफ्ते करीब करीब हो गए हैं, लेकिन कांग्रेस क्यों आखिर इतना वक्त लगा रही है, जबकि कांग्रेस कह रही थी कि हम बीजेपी से पहले ही अपने प्रत्याशियों के नामों का ऐलान कर देंगे और देरी हो रही है तो बीजेपी को मौका मिल रहा है।
देखिए जया जी, सबसे पहली चीज तो हमारी स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक भोपाल में भी हो गई, दिल्ली में भी हो गई। <clears throat> राहुल जी की यात्रा के कारण कुछ डिले हुआ है।
हाँ।
दो दिन के अंदर हम अपनी प्रत्याशियों की सूची जारी कर देंगे। भारतीय जनता पार्टी ने कोई बहुत बड़ा काम नहीं कर दिया है सूची जारी करके। आप ये देखिए, जिसके दम पे भारतीय जनता पार्टी आज बात कर रही है, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता बात कर रहे हैं, मोदी के रूप में कोई महात्मा गांधी नहीं ले आए हैं ये।
हम्म।
इस देश में अगर कोई प्रधानमंत्री जिसके ऊपर सबसे ज्यादा सवाल उठ रहा है तो वो प्रधानमंत्री मोदी है, जिनकी हर गारंटी झूठी गारंटी। आज इस देश में मुद्दों
2014, 2019 ये दो चुनाव बीजेपी ने बहुमत के साथ जीते हैं लोकसभा के। आ, दो सीटें जीती थी कांग्रेस ने 2014 में और एक सीटें एक सीट जीती थी छिंदवाड़ा की 2019 में। अगर उसके बावजूद आप सवाल खड़े कर रहे हैं तो फिर जनता जवाब देती है। जितेंद्र मिश्रा जी।
नहीं, देखिए मेरा यही कहना है कि जो अभी आपने सवाल किया कि राम मंदिर के प्रकाश में जो चुनाव लड़ा गया, जहां जहां सांप्रदायिकता का कार्ड चल गया वहां भारतीय जनता पार्टी जीत गई।
हम्म।
2014 में भी ये हुआ, 2019 में भी हो गया। अब राम मंदिर का निर्माण न्यायालय के माध्यम से पूरा हो गया। अब किस बात को लेकर के जाएंगे? अब तो विकास पे बात होना चाहिए। कर्नाटक में विकास पे बात हुई, हिमाचल में विकास पे बात हुई, आपने तो हनुमान जी को भी ला करके वहां पर रख दिया था, आपके मंच पे बैठा दिया था, लेकिन जनता ने विकास पे सवाल
हम्म। ठीक है।
गया कि कहीं ना कहीं आप पराजित हो गए। क्यों? क्योंकि आप विकास पर जवाब नहीं देना चाहते। आज ये बताइए कि दो करोड़ लोगों को रोजगार देने की बात की गई थी,
क्या हुआ? 20 करोड़ लोगों को रोजगार का सवाल खड़ा है, जनता पूछेगी। बहुत हुई महंगाई की बार, अब की बार मोदी सरकार, जनता सवाल पूछेगी कि महंगाई इस देश में कम हुई।
हम्म। लेकिन जनता तो आपसे भी सवाल पूछेगी ना जितेंद्र मिश्रा जी। देखिए दो बड़ी बातें हैं। एक तरफ तो कांग्रेस के सीनियर लीडर्स को लड़वाने की बात आप कर रहे हैं कि हम उन्हें मैदान में उतारेंगे, इसमें से कई ऐसे सीनियर लीडर्स जिनका नाम आ रहा है वो विधायकी का चुनाव भी हारे हैं और 2019 में digvijay singh जैसे नेता भी चुनाव हारे हैं। तो कैसे फिर आपको नहीं लग रहा है वाकई में ऐसा है क्या जो आरोप बीजेपी लगा रही है कि हमने लिस्ट जारी कर दी, digvijay singh जैसे नेता और बीजेपी की ओर से ज्योतिरादित्य सिंह जैसे नेता अगर मैदान में उतरते हैं तो कांग्रेस पार्टी के ऊपर दबाव और ज्यादा बढ़ गया है?
नहीं, देखिए भारतीय जनता पार्टी ने भी विधानसभा हारे नेताओं को टिकट दिया है। अभी आप देखिए उनकी सूची उठा के, उन्होंने कोई बहुत ज्यादा फ्रेश चेहरा नहीं लेके आए।
हाँ।
विधानसभा में जो पराजित हुए वो उनके लोकसभा के उम्मीदवार है। ये बात। लेकिन देखिए जया जी, कोई भी चुनाव अगर मान लीजिए वहां पर कोई विशेष मुद्दा, राम मंदिर जैसा नहीं होता है तो विकास की बात होती है। और विकास पे क्या जवाब दोगे आप?
ठीक है, ठीक है,
आपने 9 लाख करोड़ रुपए के उद्योगपतियों के कर्ज माफ किए, किसान के कर्ज माफी की बात आपको पसंद नहीं आती। जो रोज आत्महत्या कर रहा है, वो गृहिणी जिसको चूल्हा जलाना मुश्किल हो रहा है, वो आपके लिए वोट करेगी क्या?
ठीक है।
वो बैठी है।
जितेंद्र जी, वो तो आंकड़ों समेत बताते हैं कि हमने पांच साल में महिलाओं के लिए क्या किया, हमने पांच साल में युवाओं के लिए क्या किया, वो तो एक लिस्ट लेकर बैठे हैं आंकड़ों की। मैं आती हूँ आती हूँ आपके पास सर।
मैं आपको बता रहा हूँ, आठ लाख छप्पन हजार करोड़ रुपए,
पंकज जी, क्या जवाब देंगे इन तमाम सवालों के जो कांग्रेस उठा
देखिए
जया जी आठ लाख
रही है आप पर?
जया जी,
मैं लौटूंगी सर,
छप्पन हजार करोड़ का कर्ज उद्योगपतियों का
जया जी,
जितेंद्र जी आती हूँ सर, आती हूँ।
माफ किया इन्होंने।
जया जी, माताओं बहनों के लिए इज्जत घर से लेकर उज्ज्वला तक, तैतीस परसेंट आरक्षण से लेकर सबल बनाने तक, सारी योजनाएं माताओं बहनों की योजना है।
हम्म हम्म ठीक है,
और हम तो सिर्फ इतना जानना चाहते हैं कि यदि कांग्रेस के लोग थोड़ा पाठन पठन करें तो दो बड़ी रेटिंग एजेंसी है, परसों मूडीज आज क्रिसिल।
ठीक है,
इंडिया की इकोनॉमिकल ग्रोथ भारत की 6.1 का अनुमान था, 6.8 क्लोज टू 7% की बात करिए।
ठीक है,
शेयर मार्केट चौहत्तर हजार के पार, विदेशी मुद्रा भंडार अपार, निर्यात में नंबर वन, डिफेंस में आत्मनिर्भर, सड़कों पर आत्मनिर्भर। सत्तर एयरपोर्ट थे कांग्रेस के पैंसठ साल के शासन में, अभी डेढ़ सौ के पार।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। फिर भी लेकिन महंगाई को लेकर बीजेपी पर लगातार आरोप लगते रहे हैं पंकज जी, महंगाई और बेरोजगारी को लेकर लगातार कांग्रेस आप पर सवाल खड़े करती रही।
आइए किस किस फीचर पर बात करना है बस। जय जी,
मैं लौटूंगी आपके पास, मनोज जी हमारे साथ बने हुए हैं। मनोज जी, नफा नुकसान, कितना फायदा कितना हानि होती है कांग्रेस या बीजेपी को, ये चुनावी रिजल्ट बताएंगे, लेकिन आपको लगता है कि कांग्रेस जिस रणनीति के तहत आगे बढ़ने का प्रयास कर रही है कि सीनियर नेताओं को हम मैदान उतारेंगे, ये रणनीति काम आएगी कांग्रेस के?
देखिए, निश्चित रूप से आएगी। और जितेंद्र मिश्रा जी, मेरा आपसे मैं ये समझना चाह रहा था, सीनियर नेताओं को चुनाव मैदान में ला रहे हैं,
निश्चित तौर पर लड़ेंगे, निश्चित तौर पर।
कितने
मैं आपको बताऊं मनोज जी, विधानसभा में भी हम
कितनी सीटों पर यह बता दीजिए, फिर मैं जवाब देता हूं जया जी।
जी
विधानसभा में भी हमने युवा जोश को बनाया और अनुभवी नेताओं को सामने लाए थे। हमारी कैबिनेट भी आपने देखी थी, कितना बढ़िया सहयोग था जिसमें युवाओं को भी शामिल किया गया था और अनुभव को भी शामिल किया गया था।
हम्म
आज भी हमारी सूची में आप देखेंगे वरिष्ठ नेता चुनाव,
नहीं, वो सहयोग वो सहयोग तो बिगड़ गया, नया सहयोग क्या बन रहा है? क्या ज्यादा से ज्यादा विधायकों को आप सीट देने जा रहे हैं, वरिष्ठ नेताओं को देने जा रहे हैं, ये बता दीजिए, फिर मैं जया को जवाब दे रहा हूं। जी
मैं आपको बता दूं कि वरिष्ठ नेता हमारे चुनाव लड़ने को तैयार है, सूची में नाम है, दो दिन के अंदर आपके सामने सूची होगी जिसमें हमारे वरिष्ठ नेता चुनाव लड़ने जा रहे हैं।
जी चलिए चलिए, बड़ी खबर यह भी है जया कि खुद जितेंद्र जी ये कह रहे हैं कि दो दिन के भीतर सूची आने वाली, मतलब सूची का ज्यादा इंतजार नहीं करना है और सूची में वरिष्ठ नेताओं के नाम है।
जी।
यानी जिस खबर को लेकर हम आगे बढ़ रहे हैं, आज का मुद्दा है, ये मानकर चलिए कि वरिष्ठ नेता यानी kantilal bhuria, digvijay singh हो सकता है ऐसे चेहरे भी दिखाई दे, तो कांग्रेस ने अपनी एक निश्चित रूप से रणनीति तैयार की है। देखिए, जीत हार अपनी जगह है, लेकिन जब बड़े चेहरे मैदान में होते हैं तो एक अलग तरह का प्रभाव होता है, एक माहौल तैयार होता है।
हम्म
और कांग्रेस ये चाहती है कि कम से कम माहौल बनाकर हम एक नई स्थिति पैदा कर दें, क्योंकि पिछली बार 28 सीटें गई थी भारतीय जनता पार्टी के पास, और इस बार बीजेपी का दावा कि उनतीस सीटें लेकर आना है, तो कांग्रेस कहीं ना कहीं ये जरूर चाहेंगी कि ऐसे बड़े चेहरे, और जैसा वो जितेंद्र जी कह भी रहे, तो आने वाले दिनों में दिखाई देने वाला और अच्छी रणनीति होगी यदि ऐसा होता है तो निश्चित रूप से लोकतंत्र में ऐसे मुकाबले होते रहना चाहिए, जिसका शायद इंतजार हमें करना भी होगा।
ठीक है जितेंद्र जी, सवाल आपसे ही रहेगा सर, क्योंकि कई ऐसे मुद्दे जो आप बीजेपी के खिलाफ उठाने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन कांग्रेस किन मुद्दों पर आगे बढ़ने का प्रयास कर रही है? जिन मुद्दों का जिक्र राहुल गांधी अभी न्याय यात्रा में करके गए हैं, वो मुद्दे ऑलरेडी आप विधानसभा चुनाव में उठा उठा चुके हैं, जिसका परिणाम आपको नहीं मिला। और दूसरी तरफ अगर हम बात दिग्गज नेताओं की करते हैं जो पूर्व में इनकार कर चुके हैं, तो ऐसे में बेमन से अगर ये मैदान में उतरेंगे तो कितना फायदा कांग्रेस को होगा?
नहीं देखिए, सवाल इस बात का है कि जब तक पार्टी आदेश नहीं देगी कौन चुनाव लड़ेगा। कांग्रेस में ये नहीं होता है कि साहब मैं तो चुनाव लड़ूंगा। कांग्रेस के लोग इंतजार करते हैं। निश्चित तौर पर लोकतांत्रिक प्रक्रिया से टिकट वितरण होता है। इसी सीईसी की बैठक होती है जो हमारी हो चुकी है भोपाल में, दिल्ली में 11 तारीख के आसपास आपको सूची भी देखने को मिल जाएगी। हमारे यहाँ सारी चीजें लोकतांत्रिक तरीके से तय होती है जया जी, एक चीज।
हाँ।
दूसरी चीज, भारतीय जनता पार्टी में जो पर्ची आ जाती है उसको वो मुख्यमंत्री बना देते, उसको वो टिकट देते। Madhya Pradesh में भी देखा, राजस्थान में भी देखा। निश्चित तौर पर इस तरह का काम कांग्रेस में नहीं होता है। लगातार बैठ के होती है, लगातार राय शुमारी होती है, उसके बाद होगा। रहा सवाल मुद्दों का, कांग्रेस की तैयारी है, ये मुद्दे बड़े मुद्दे हैं।
ठीक है।
इस 10 साल के झूठ का पर्दाफाश होना है।
हम्म।
महंगाई से प्रभावित है देश, पूरा देश जानता है। गृहिणी को चूल्हा जलाना मुश्किल है, पूरा देश जानता है।
आप आप फिर से वही बात कर रहे हैं जितेंद्र मिश्रा जी, आप फिर से वही बात कर चुके हैं, आप रिपीट कर रहे हैं अपनी बातें।
अभी आप दो रिपोर्ट की बात कर रहे थे, एनसीआरबी की रिपोर्ट भी आप देख लीजिए।
सर आप रिपीट मत करिए, आप ये बताइए ना कि आप कैसे, अगर बेमन से सीनियर नेता लड़ेंगे तो आप कैसे उन्हें आगे बढ़ाएंगे, जनता का मन कैसे टटोलेंगे? कई सीनियर नेता जो हारे हुए हैं उन्हें आप उतारने की तैयारी कर रहे हैं।
देखिए जया जी, देखिए जया जी, कोई बेमन से चुनाव नहीं लड़ रहा है, लेकिन पार्टी का आदेश तो होगा जब भी चुनाव लड़ेंगे।
ठीक है,
ऐसे कैसे कह देंगे कि मैं चुनाव लड़ने जा रहा हूं, क्योंकि हमारे यहाँ कोई पर्ची सिस्टम नहीं है जो पर्ची से मुख्यमंत्री बनता हो।
ठीक,
हमारे यहाँ मुख्यमंत्री भी लोकतांत्रिक तरीके से विधायक दल के द्वारा चुना जाता है। ये भारतीय जनता पार्टी से सवाल है। रहा सवाल मुद्दों का, मुद्दों का इस देश में मुद्दों की कमी नहीं है। इस देश में जो मुद्दे हैं, ज्वलंत मुद्दे हैं, आम आदमी प्रताड़ित है, पीड़ित है उन मुद्दों से, उनको लेकर चुनाव लड़ेगी कांग्रेस।
चलिए ठीक है, पंकज जी से जवाब ले लेती हूँ सर। ठीक है, मैं मैं पंकज जी से जवाब ले लेती हूँ। पंकज जी क्या कहेंगे तमाम आरोप एक बार फिर से आप पर, और बीजेपी को परेशानी नहीं होगी क्या अगर कांग्रेस के सीनियर लीडर मैदान में उतर जाते हैं तो?
जय जी, ये सीनियर लीडर पिछली बार जीत के नियर भी है ना, नजदीक नहीं पहुंच पाए थे, फिर से आ जाए मैदान में।
हम्म।
और इनके पास कोई कोई मौलिक चिंतन नहीं है, कोई मौलिक विचार नहीं है।
हम्म।
असत्य और झूठे आरोप हमेशा कभी मोदी जी पर लगाएंगे, कभी भाजपा पर लगाएंगे और इसीलिए जनता इनको पराजित करती है। ये बात कर रहे थे भारतीय जनता पार्टी की, याद दिला दूं इनको कि Madhya Pradesh कांग्रेस के एक बड़े नेता थे, मुख्यमंत्री पद की शपथ ली, उस समय के प्रधानमंत्री राजीव गांधी जी से मिलने दिल्ली पहुंचे, अगले दिन पंजाब के राज्यपाल बना दिए गए।
ठीक,
तो ये पर्ची वर्ची छोड़िए, उस पर बात करेगी कांग्रेस है कहाँ। देश में उनतीस सीटों की क्षमता कांग्रेस पार्टी की बची है।
आपका पर्ची सिस्टम से मुख्यमंत्री बना है कि नहीं बना पंकज जी?
प्रधानमंत्री मोदी जी पर आरोप लगाने पर, भाजपा पर झूठे आरोप लगाने से बेहतर होगा कि कांग्रेस तैयारी करे।
राजस्थान में पर्ची सिस्टम चला कि नहीं चला?
कौन सी सीनियर में, कौन से सीनियर में दम है बताओ जरा आप।
राजस्थान में आप ये बताइए विधायकों की राय शुमारी हुई क्या?
ajay singh, ajay singh जी बराबर चुनाव हारे थे, अब उसके चुनाव जीते हैं। digvijay singh जी पांच लाख, साढ़े पांच लाख, छह लाख से चुनाव हारे, फिर भी तैयार हैं तो आए। जनता तय करेगी कि कांग्रेस के सीनियर काम के हैं या भाजपा के कार्यकर्ता। हमारा तो हर व्यक्ति कार्यकर्ता जिसको जो बोल दिया करने को तैयार।
ठीक है,
यहाँ वहां फिरोज गांधी के परिवार का हुक्म चलता है कांग्रेस में, मालिक तो राहुल गांधी है ना।
चलिए ठीक है सर, ठीक है, ठीक है, ठीक है सर। पांच सीटों को लेकर आपसे भी सवाल पूछना था, लेकिन अभी समय इजाजत नहीं दे रहा है क्योंकि आप भी लगातार उन पांच सीटों पर प्रत्याशियों को लेकर मंथन कर रहे हैं। समय नहीं है सर, आ, आ, इस बारे में फिर बाद में कभी चर्चा करेंगे, लेकिन फिलहाल शुक्रिया आपका पंकज जी। इसके साथ ही जितेंद्र मिश्रा जी आपका भी बहुत धन्यवाद, मनोज जी आपका भी बहुत शुक्रिया। तो देखिए दो हज़ार उन्नीस की अगर बात करें तो यहाँ पर बीजेपी ने जीत हासिल की थी, लेकिन 2024 को लेकर कांग्रेस लगातार मंथन कर रही है और अब दिग्गजों को उतारने की जो तैयारी कांग्रेस कर रही है, दिग्गजों पर दाव खेलने का प्रयास जो किया जा रहा है, तो क्या यही दिग्गज नेता कांग्रेस को इस चुनावी वेतरणी से पार लगवा पाएंगे? ये एक सबसे बड़ा सवाल है। फिलहाल आज का मुद्दा में इतना ही, लेकिन।